आज इस वीडियो में हम CSS का सेवन लेसन देखेंगे, जिसमें सीखेंगे कि किस तरह से हम किसी भी टैक्स या पैराग्राफ का margin सेट कर सकते हैं। margin मतलब उसका टॉप, बॉटम, लेफ्ट, राइट, ये जो margin है इस वीडियो में सीखेंगे। तो सबसे पहले उसका हम थोड़ा सा थ्योरी समझ लेते हैं, उसके बाद जस्ट उसको हम प्रैक्टिकल करेंगे, कोडिंग करेंगे कि किस तरह से ये काम होगा। तो जैसे हमारे पास लिखा है CSS margin, तो CSS margin का उपयोग एलिमेंट के चारों तरफ, चारों ओर स्पेस क्रिएट करने के लिए किया जाता है। किसी भी एलिमेंट्स या टैग के चारों ओर, जैसे कि top, bottom, left and right side space देने के लिए किया जाता है। ठीक है, अब यहाँ लिखा है different types of margin. Margin हम चार तरीके से देख सकते हैं। First top margin, right margin, bottom margin, left margin. ठीक है, अब यहाँ जो हम margin देंगे उसका एक वैल्यू होता है, अलग अलग वैल्यू के हिसाब से हम margin दे सकते हैं। जैसे फर्स्ट हमारे पास है ऑटो, ब्राउजर के द्वारा margin प्रोवाइड किया जाता है। और सेकंड है लेंथ, margin को मेजरमेंट यूनिट जैसे कि पिक्सल, पीटी, सेंटीमीटर, ईटीसी में दिया जाता है। ठीक है, थर्ड है हमारे पास है परसेंटेज, margin को परसेंटेज के रूप में भी हम लोग देते हैं। ठीक है, और फोर है इनहेरिट, इस वैल्यू को इनहेरिट सेट किया जाता है। ठीक है, अब यहाँ पर फर्स्ट हमारे पास है C S N C S S margin top property. ठीक है, अब यहाँ पर टॉप margin किस तरह से सेट करेंगे उसके बारे में देखेंगे। तो जिससे लिखा है कि इस प्रॉपर्टी के द्वारा एलिमेंट के लिए टॉप से margin सेट किया जाता है, मतलब कि टॉप से स्पेस क्रिएट किया जाता है। मतलब अब हमको टॉप margin देना है तो जस्ट इसके लिए हमको ये कोडिंग करना पड़ेगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं इसका प्रैक्टिकल कि किस तरह से हम लोग करेंगे, टॉप margin देंगे। तो जैसे हमारे पास यहाँ कुछ कोडिंग है, जैसे हमारे पास एक कोडिंग है पहले से सेव है ये, और जस्ट हम margin वर्क html नाम से सेव किया। अब इसको देख लेते हैं पहले क्या ये शो कर रहा है। तो ये हमारे पास है और जस्ट इस तरह से हमारे पास ये टेक्स्ट पैराग्राफ शो कर रहा है। अब इसमें हमको margin सेट करना है तो किस तरह से हम लोग करेंगे, तो जस्ट हम यहाँ पास जो हम कोडिंग करेंगे, जो हम margin का कोडिंग करेंगे ये हेड स्टाइल टैग के अंदर कोडिंग होगा। ठीक है, तो जस्ट हम लोग यहाँ पास जैसे एच थ्री नाम से यहाँ पास क्या है, हेडिंग हो गया, और पी यहाँ पास है क्या, पैराग्राफ है। तो हेडिंग का margin किस तरह से सेट करेंगे, तो जैसे हम यहाँ पास लिख लेते हैं एच थ्री। ठीक है, जस्ट करली ब्रैकेट दे देंगे। अब जो भी कोडिंग करना है हमको ओपन कर ली, क्लोज कर ली ब्रैकेट के अंदर ही करना होगा। ठीक है, तो जस्ट हम सबसे पहले यहाँ बॉर्डर दे देते हैं, जैसे बॉर्डर, ठीक है, और जैसे बॉर्डर यहाँ देंगे तो बॉर्डर का साइज क्या होना चाहिए, तो जैसे हम फाइव पिक्सल ले लिए यहाँ पास। ठीक है, और यहाँ पास बॉर्डर का कलर क्या होगा, ठीक है, तो जैसे हम बॉर्डर का कलर दे देते हैं ब्लैक। ठीक है, ये बॉर्डर का कलर दे दिए, जस्ट इसको सेमी कॉलन से बंद कर दिए। अब यहाँ पास देंगे margin. ठीक है, margin जैसे हमको कहा टॉप में देना है तो लिख लिए margin टॉप। अब कितना देना है तो यहाँ पर हम डालेंगे साइज, तो जैसे हंड्रेड पिक्सल ये हम दे दिए यहाँ पास। ठीक है, अब यहाँ पर जैसे बैकग्राउंड कलर हम दे देते हैं, जैसे बैकग्राउंड कलर, और यहाँ क्या कलर देना है बैकग्राउंड में, तो यहाँ पर जैसे हम दे देते हैं येलो, ठीक है, येलो हम लोग दे दिए। अब इतना हम लोग शेप करके देखते हैं कि क्या हमारे पास रिजल्ट शो कर रहा है। तो जस्ट हम फाइल में गए और कर लेते हैं शेप। अब यहाँ जो हम कोडिंग ओपन किए हैं इसमें देखते हैं रिफ्रेश करके, तो देखिए हमारे पास कुछ इस तरह से शो कर रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ पर कोडिंग क्या किए हैं, यहाँ पर कोडिंग क्या किए हैं, जस्ट एस थ्री, मतलब यहाँ जो हेडिंग है, ठीक है, उसमें बॉर्डर आ गया फाइव पिक्सल का, तो यहाँ पास फाइव पिक्सल का बॉर्डर आ गया, ठीक है, और ब्लैक कलर का बॉर्डर आ गया है। अब यहाँ margin, हम margin दिए हैं हंड्रेड पिक्सल, तो हंड्रेड पिक्सल margin टॉप से यहाँ पास देखिए जगह छूट गया, ठीक है। और इसमें जैसे बैकग्राउंड कलर दे दिया, यहाँ पास बैकग्राउंड कलर येलो हो चुका है। जैसे मान चलिए मैं यहाँ पास हंड्रेड पिक्सल के जगह यहाँ पास कर देता हूँ, जैसा हम यहाँ पास हंड्रेड पिक्सल के जगह जगह जैसे हम लोग कर लेते हैं फिफ्टी पिक्सल, ठीक है, ये कर दिए और जस्ट हम सेव कर दिए और यहाँ करते हैं रिफ्रेश, ठीक है। तो देखिए यहाँ पास फिफ्टी पिक्सल का margin यहाँ पास टॉप से सेट हो गया, ठीक है। अब यहाँ पास देखते हैं नेक्स्ट, और टॉप margin तो यहाँ पास हो चुका। अब देखते हैं कि हम अगर राइट margin देना है तो किस तरह से देंगे। तो जैसे इस प्रॉपर्टी के द्वारा हम एलिमेंट के लिए राइट से margin सेट कर सकते हैं, मतलब कि राइट से स्पेस क्रिएट कर सकते हैं। उसके लिए भी कोडिंग कुछ सेम हो जाएगा, बस हमको यहाँ पास क्या लिखना होगा, margin राइट। जैसे देख लेते हैं इसका भी, तो जैसा हम यहाँ पास टॉप लिखे हैं, यहाँ पास बस हमको क्या करना होगा, राइट करना होगा। तो जस्ट हम लोग यहाँ पास margin जो टॉप लिखा हुआ है इसी में हम कर लेते हैं margin राइट, margin राइट कर लेते हैं और जैसे यहाँ पास हम कर लेते हैं हंड्रेड पिक्सल, ठीक है, हंड्रेड पिक्सल कर दिए। अब इसको कर लेते हैं सेव, कंट्रोल एस करके सेव कर लिए हम लोग और यहाँ पास कर लेते हैं रिफ्रेश। तो देखिए राइट साइड से यहाँ पास हंड्रेड पिक्सल का margin यहाँ पास सेट हो गया, ठीक है। जैसे और हम ज़्यादा ले लेते हैं, जैसे हंड्रेड है यहाँ पास कर लेते हैं हम जैसे थ्री हंड्रेड पिक्सल का कर लेते हैं, थ्री हंड्रेड पिक्सल, कंट्रोल एस कर दिए, अब कर लेते हैं रिफ्रेश। तो देखिए थ्री हंड्रेड पिक्सल का यहाँ पास margin राइट साइड से सेट हो रहा है, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास क्या, राइट साइड का margin, ठीक है। अब यहाँ पास आगे देखते हैं, अब जैसे यहाँ पास बॉटम, बॉटम मतलब नीचे, टेक्स्ट के नीचे से हमको कितना margin यहाँ पास सेट करना है, ठीक है। तो जैसे इसका भी सेम प्रोसेस है, बस हमको यहाँ पास margin राइट की जगह यहाँ पास हमको क्या करना होगा, बॉटम करना होगा। तो जैसे इसका भी हम लोग यहाँ पर कर लेते हैं, जैसे राइट जो दिख रहा है यहाँ पर हम कर लेते हैं बॉटम, बॉटम कर लिए। अब नीचे साइड से कितना हमको margin सेट करना है, तो जैसे हम डाल देते हैं 150 पिक्सल, ठीक है, कंट्रोल एस कर दिए, ठीक है, और यहाँ पास कर लेते हैं रिफ्रेश। तो देखिए यहाँ पास नीचे साइड से हमारे पास क्या हो गया, ये बॉटम साइड से 150 पिक्सल का margin यहाँ पास सेट हो गया, ठीक है। कम करना है तो फिर से हम उसी में जाएंगे और यहाँ जैसे 150 पिक्सल है इसको हम कर लेते हैं फिफ्टी पिक्सल कर दिए, ठीक है, कंट्रोल एस कर दिए और जस्ट यहाँ रिफ्रेश। तो देखिए 50 पिक्सल का यहाँ पास margin हमारे पास बॉटम साइड से ये सेट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पास है ये तो जैसे हमारे पास बॉटम हो गया, उसी तरह लेफ्ट, अगर लेफ्ट साइड से margin हमको सेट करना होगा तो सेम कोडिंग है, बस हमको यहाँ पास लेफ्ट करना होगा। तो इसमें देख लेते हैं, तो जैसे हम यहाँ पास बॉटम की जगह बस करेंगे क्या, लेफ्ट, ठीक है, लेफ्ट करेंगे। अब लेफ्ट साइड से हमको कितना margin सेट करना है, तो जैसे हम कर लेते हैं 100, ठीक है, 100 पिक्सल। अब इसको कंट्रोल एस कर दिए और फिर से हम यहाँ से कर लेते हैं रिफ्रेश। तो देखिए लेफ्ट साइड से हमारे पास ये margin 100 का सेट हो चुका, ठीक है। और जैसे मान के चलिए हमको ज़्यादा करना होगा तो जैसे हम 200 कर लेते हैं, 200 कर दिए, कंट्रोल एस और यहाँ रिफ्रेश। तो देखिए 200 पिक्सल का margin यहाँ पास सेट हो गया, ठीक है। अब आगे देखते हैं हम यहाँ पास, अब जैसे हम यहाँ पास लेफ्ट साइड से margin सेट कर दिए, अब जैसे यहाँ पास है margin शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी, ठीक है। शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी की मदद से सभी margin प्रॉपर्टी को एक ही लाइन में डिक्लेयर किया जाता है। इसमें margin का सेट कुछ इस प्रकार होता है, जैसे margin top, margin right, margin bottom, margin left, ठीक है। मतलब शॉर्टकट तरीके से हम margin यहाँ पर सेट कर सकते हैं। कैसे, तो जैसे जस्ट यहाँ पर हमारे पास जो कोडिंग हो जाएगा, यहाँ पर देखिए जैसे margin और यहाँ पर हम यहाँ पर margin का अलग अलग यहाँ साइज दे देंगे, तो चारों तरफ का margin यहाँ पर सेट हो जाएगा, ठीक है। तो इसका किस तरह से सेट रहेगा, तो यहाँ पर सबसे पहले टॉप margin सेट करेगा, फिर राइट margin, फिर बॉटम margin, फिर लेफ्ट margin, ठीक है। मतलब जैसे यहाँ फाइव पिक्सल लिखा है तो ये क्या हो गया हमारे पास, टॉप margin हो गया, ठीक है। और जैसे ये टेन पिक्सल लिखा है तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, राइट margin हो जाएगा। और ये जो लिखा है फिफ्टीन पिक्सल, ये हमारा क्या हो जाएगा, बॉटम margin हो जाएगा। और ये ट्वेंटी पिक्सल जो लिखा है क्या, लेफ्ट margin हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से इसका सेटअप आएगा, ठीक है। मतलब एक साथ हम चारों तरफ का margin यहाँ पर सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसको। तो जस्ट हम लोग यहाँ पास ये जो margin लिखा हुआ है इस margin को हम लोग यहाँ से हटा देते हैं और यहाँ से जैसे जो margin margin यहाँ दिया कॉलन लगा के, अब जैसे हमको क्या करना है यहाँ पास 25 पिक्सल दे दिए, ठीक है। और जैसे उसके बाद जैसे दे दिए 500 पिक्सल, उसके बाद जैसे दे दिए 25 पिक्सल, उसके बाद दे दिए यहाँ पास जैसे 100 पिक्सल, ठीक है। तो ये जो margin सेट होगा किसका, हेडिंग का हो जाएगा। उसी तरह जैसे हमको अगर पैराग्राफ का करना होगा, जैसे ये पैराग्राफ है इसका margin अगर हमको सेट करना होगा तो जस्ट हम यहीं पास कोडिंग करेंगे, इसके लिए लिखेंगे पी, इसको भी करली ब्रैकेट के अंदर, ठीक है। और यहाँ भी हम लोग इसका लिखेंगे margin, ठीक है, margin. अब यहाँ भी इसका भी साइज दे देंगे, तो जैसे इसका साइज हम दे देते हैं फाइव पिक्सल, ठीक है। उसी तरह फिर जैसे हम दे देते हैं यहाँ पास टेन पिक्सल, उसी तरह जैसे दे देते हैं फिर 15 पिक्सल और फिर दे देते हैं जैसे 20 पिक्सल। अब इसको सेव करके देखते हैं कि क्या हमारे पास रिजल्ट ये शो कर रहा है। तो जस्ट फिर से हम लोग यहाँ कंट्रोल एस कर लिए और जस्ट ब्राउजर में आके और यहाँ करते हैं रिफ्रेश। तो जैसे हमारे पास ये सेट नहीं हुआ, यहाँ पास कुछ कोडिंग में मिस्टेक किए होंगे। देखिए यहाँ पर जस्ट हम यहाँ पास इसको बंद नहीं किए हैं तो जस्ट यहाँ पर सेमी कोलन लगा के इसको बंद कर देंगे। और जस्ट उसी तरह पैराग्राफ में भी हमारे पास बंद है। अब इसको सेव करते हैं, कंट्रोल एस कर दिए और जस्ट फिर से हम लोग यहाँ पास करते हैं रिफ्रेश। तो देखिए हमारे पास ये margin सेट हो गया, जो जो हम लोग यहाँ पास कंडीशन लगाए हैं। इसका यहाँ पास किस तरह से फॉर्मेट सेट है, तो पहले ये क्या किया, टॉप margin को सेट किया, जो हम लोग नंबर डाले हैं टॉप margin हो जाएगा, फिर उसके बाद क्या हो जाएगा, राइट margin हो जाएगा, उसी तरह फिर ये बॉटम margin हो जाएगा, फिर लेफ्ट margin हो जाएगा। कुछ इस तरह के फॉर्मेट में ये सेट किया हुआ है, ठीक है। तो जैसा हम यहाँ पर जो margin दिए हैं, तो ये जो margin है twenty five, twenty five pixel, ये क्या हो गया, टॉप margin हो जाएगा, ठीक है। ये twenty five pixel top margin हो गया। उसी तरह राइट margin के लिए हम यहाँ पास 500 पिक्सल दिए हैं, उसी तरह बॉटम margin के लिए यहाँ पास 25 पिक्सल दिए हैं और लेफ्ट margin के लिए 100 पिक्सल दिए हैं। तो उसी हिसाब से हमारे पास ये यहाँ पास ये हेडिंग शो कर रहा है। अब जैसे मान चलिए हमको क्या करना है कि टॉप का margin सेट किया, अब जैसे टॉप का margin हमको यहाँ पास करना है, इसका जैसे टॉप से हमको 50 पिक्सल का margin सेट करना है तो 50 पिक्सल कर दिए। अब इसको कर लेते हैं सेव, कंट्रोल एस करके सेव कर दिए और यहाँ करते हैं रिफ्रेश। तो देखिए यहाँ पास टॉप से यहाँ पास 50 पिक्सल का margin सेट हो गया, ठीक है। उसी तरह जैसे इसमें फिर से हम लोग यहाँ पर जैसे जो 500 पिक्सल दिया हुआ है, क्या चीज़ का margin है, ये जस्ट राइट साइड का margin है। अब जैसे मान चलिए इसको हमको और अधिक करना होगा तो जैसे हम 500 की जगह जैसे 600 करके देखते हैं, तो जैसे यहाँ कर दिए 600 पिक्सल। अब इसको कर लिए कंट्रोल करके सेव और जस्ट यहाँ से करते हैं रिफ्रेश। तो देखिए राइट साइड से margin और यहाँ पर सेट हो रहा है, ठीक है। तो जिस हिसाब से हमको यहाँ पर margin सेट करना होगा, टॉप बॉटम लेफ्ट राइट, उस हिसाब से नंबर देके यहाँ पर अपना हेडिंग या पैराग्राफ को अपना margin यहाँ पर सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कैसे हुआ, तो जो हमारे पास ये शॉर्ट जो शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी है इसके द्वारा हमारे पास margin हुआ, मतलब हम लेफ्ट राइट टॉप बॉटम का एक साथ margin हम लोग यहाँ पर ये क्या कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं, अब अगर हमें तीन वैल्यू को डिफाइन करना हो, अगर तीन वैल्यू का हमको margin सेट करना होगा तो कैसे करेंगे, तो इसके लिए जस्ट हमारे पास ये कोडिंग हो जाएगा, ठीक है, जिसमें margin हमारे पास ये तीन वैल्यू का हो जाएगा। ये margin किस तरह से सेट करेगा, तो जैसे टॉप margin हो जाएगा, लेफ्ट एंड राइट का margin हो जाएगा, मतलब यहाँ जो 50 पिक्सल देंगे ये लेफ्ट और राइट दोनों का margin यहाँ सेट करेगा। अब बॉटम margin हो जाएगा यहाँ पर 25 पिक्सल, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसका कोडिंग। तो जस्ट ये को इसको हम यहाँ से मिटा देते हैं।
ठीक है। अब यहाँ पर जैसे इसका हम लोग यहाँ दे दिए, इसका जैसे हम देते हैं 25 पिक्सल, ठीक है, और उसी देते हैं 50 पिक्सल, और उसी तरह देते हैं 25 पिक्सल, ये दे दिए। और जस्ट यहाँ से पैराग्राफ को हटा देते हैं, जैसे जैसे पैराग्राफ को हटा दिया, केवल हमें यहाँ हेडिंग का margin ले रहे हैं। अब इसको सेव करके देखते हैं कि क्या रिजल्ट शो कर रहा है। तो जस्ट कंट्रोल एस कर दिए और यहाँ से हम कर लेते हैं रिफ्रेश। तो देखिए उस हिसाब से margin शो कर रहा है, ठीक है। क्या कोडिंग है, तो जैसे margin यहाँ पास 25 पिक्सल, तो 25 पिक्सल किसका margin है यहाँ पास, तो देखिए यहाँ पास मतलब 25 पिक्सल में ये टॉप का margin हो जाएगा, ठीक है। और जो बीच वाला जो margin होगा मतलब ये ये हमारा क्या लेफ्ट एंड राइट दोनों साइड का margin को सेट करेगा, और ये जो लास्ट वाला है क्या बॉटम margin सेट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो 25 पिक्सल है क्या लेफ्ट साइड का margin है, और ये लेफ्ट एंड राइट ये जो 50 पिक्सल यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है, ये लेफ्ट एंड राइट दोनों साइड का margin हो जाएगा। और ये जो 25 पिक्सल है ये हमारा क्या बॉटम margin हो गया। अब जैसे यहाँ पास मान के चलिए कि जो बॉटम margin है, ठीक है, उसको हमको यहाँ पास कर लेते हैं, हम यहाँ पर जैसे 100 कर लेते हैं, जैसे 100 कर लिए। अब इसको सेव कर लेते हैं और फिर से इसको हम कर लेते हैं रन। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह से हमारे पास ये शो कर रहा है, बॉटम साइड से और margin यहाँ पास क्या हुआ बढ़ गया यहाँ पर, ठीक है। उसी तरह फिर नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर देखते हैं, अब अगर हमको दो वैल्यू डिफाइन करना हो, मतलब दो साइड का margin सेट करना हो तो किस तरह से करेंगे दो वैल्यू का, तो जस्ट इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, margin कुछ इस तरह से लिखना पड़ेगा, जैसे margin 25 पिक्सल और यहाँ पास 50 पिक्सल, जिसका मतलब क्या हो जाएगा कि टॉप एंड बॉटम का margin ये शो करेगा, ठीक है, और लेफ्ट एंड राइट का margin ये शो करेगा, ठीक है। मतलब कुछ भी हेडिंग या पैराग्राफ का margin सेट कर रहे हैं और दो वैल्यू में दे रहे हैं, तो यहाँ फर्स्ट वाला जो इसका वैल्यू है टॉप एंड बॉटम का margin सेट करेगा, और ये जो लास्ट वाला वैल्यू है लेफ्ट एंड राइट का margin सेट करेगा। जैसे देखते हैं इसमें और जस्ट इसको कर देते हैं। अब जैसे मान के चलिए यहाँ पर हम इसको कर लेते हैं 25 पिक्सल, ठीक है, ये मतलब कहाँ का टॉप एंड बॉटम का margin शो करेगा। और उसी तरह जैसे इसको लिखते हैं 50 पिक्सल, ठीक है। अब इसको सेव करते हैं और यहाँ देखते हैं रिजल्ट क्या शो कर रहा है ये, तो देखिए उस हिसाब से हमारे पास शो कर रहा है। मतलब क्या है कि जो margin शो कर रहा है 25 पिक्सल, ये टॉप एंड बॉटम, टॉप और बॉटम बॉटम का margin यहाँ पर 25 पिक्सल 25 पिक्सल सेट कर रहा है, ठीक है। और जो 50 पिक्सल है ये क्या हो रहा है लेफ्ट एंड राइट का, मतलब लेफ्ट साइड से 50 पिक्सल और राइट साइड से 50 पिक्सल, दोनों साइड से यहाँ पर क्या कर दिया, बराबर कर दिया। जैसे हम लोग यहाँ पास जैसे यहाँ पास हम इसको 25 जो दिख रहा है इसको कर लेते हैं 50 पिक्सल कर दिए, ठीक है। और यहाँ पर जो लेफ्ट राइट का है इसको हम कर लेते हैं जैसे 100। अब इसको सेव करके देखते हैं कि क्या शो कर रहा है। सेव कर दिए और कर लेते हैं रिफ्रेश, तो देखिए उस हिसाब से हमारे पास यह margin शो कर रहा है, ठीक है। मतलब जो 50 पिक्सल है यह टॉप एंड बॉटम का हो गया, और जो 100 पिक्सल है लेफ्ट एंड राइट का margin हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग ये दो वैल्यू का margin यहाँ पर सेट किए। अब यहाँ पर जैसे अगर हम अगर हमको एक वैल्यू को डिफाइन करना हो, ठीक है, तो उसका margin किस तरह से सेट करेंगे, तो उसमें हमको जैसे margin 25 पिक्सल लिखेंगे तो ये क्या करेगा, चारों तरफ का margin को 25 पिक्सल के बराबर यहाँ पर सेट करेगा। जैसे यहाँ पास ये जो लिखा हुआ margin इसमें हम कर लेते हैं जैसे 50 पिक्सल कर दिए, ठीक है। अब इसको हम कर लेते हैं शिफ्ट, ठीक है। अब इसको हम कराते हैं पास रिफ्रेश, तो देखिए 50 पिक्सल किया तो चारों तरफ ये 50 पिक्सल का margin यहाँ पर सेट करेगा, मतलब लेफ्ट साइड से 50, टॉप से 50, राइट से 50 एंड बॉटम से भी 50, ठीक है। चारों तरफ से 50 पिक्सल का margin ये सेट करेगा। उसी तरह फिर नेक्स्ट हमारे पास है जैसे ऑटो वैल्यू। margin की ऑटो वैल्यू टेक्स्ट या एलिमेंट को उसके कंटेनर या बॉर्डर में हॉरिजॉन्टल सेंटर कर देता है। यहाँ एलिमेंट या टेक्स्ट को स्पेसिफाई विड्थ में दी जाती है, बाकी स्पेस को लेफ्ट एंड राइट margin को बराबर बराबर बांट दिया जाता है, ठीक है। अब इसका कुछ एग्जांपल इस, इस तरह से हो जाएगा। अब यहाँ जैसा हम margin क्या करेंगे, ऑटो करेंगे, ठीक है। यहाँ पर हमको विड्थ इसका लिखना पड़ेगा, विड्थ कितना रखना है। अब margin हम ऑटो करेंगे तो क्या करेगा, ऑटोमेटिक बराबर margin यहाँ पर सेट कर देगा। जैसे हम यहाँ पर जैसे ये लिखे हैं, अब यहाँ पर हम कर लेते हैं इसका जैसे विड्थ, जैसे इसका कर लेते हैं विड्थ। अब विड्थ इसका हमको कितना करना है, तो जैसे 200 पिक्सल करना है, ठीक है, 200 पिक्सल कर दिए। और ये जो margin है इसको हम कर लेते हैं ऑटो, ठीक है, ऑटो कर लिए। अब इसको सेव करके देखते हैं, तो जैसे कंट्रोल एस कर दिए और यहाँ कर लिए रिफ्रेश, तो देखिए इस हिसाब से हमारे पास ये सेट हो गया। मतलब क्या है कि जो यहाँ पर इसका जो विड्थ है 200 पिक्सल यहाँ पर शो करे, ठीक है। और margin हमारा क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिक यहाँ पर शो करेगा। अब जैसे इसका विड्थ को हम यहाँ पर क्या करते हैं, थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं, जैसे 200 है तो 50 पिक्सल कर लिए, सेव कर दिए और यहाँ कर लेते हैं रिफ्रेश। तो देखिए यहाँ पर 50 पिक्सल यहाँ पर जैसे यहाँ पास 500 पिक्सल किए थे तो 500 पिक्सल यहाँ पास इसका विड्थ हो गया और margin ऑटोमेटिक ये बराबर एडजस्ट कर दिया है, ठीक है। यहाँ पर जैसे मान चलिए हम यहाँ पास कर लेते हैं और 300 पिक्सल कर दिए और फिर से हम सेव कर दिए और यहाँ करते हैं रिफ्रेश। तो देखिए 300 पिक्सल में यहाँ पास क्या हो जाएगा, इसका विड्थ हो गया और जो margin है ऑटो यहाँ पास हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं कि CSS में margin हम लोग किसी भी टैक्स या किसी भी पैराग्राफ का margin हम लोग अलग अलग वैल्यू के हिसाब से, परसेंटेज के हिसाब से हम margin यहाँ पर सेट कर सकते हैं। तो आई होप ये वीडियो को समझ में आ गया। अगर वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.